हेलो फ्रेंड्स, आज आपके साथ एक 3bhk वाला plan शेयर करूंगा जो वेस्ट फेस का रहेगा। ये जो plan बनाया हूँ इसका जो प्लॉट एरिया है ये है 42 फीट इंटू 45 फीट का, ठीक है। तो इस प्लॉट के एरिया में मैं जो plan बनाऊंगा इसका जो बिल्डअप एरिया है ये है एक साइड 42 फीट और एक साइड 36 फीट का, ठीक है। तो मैंने plan बना लिया हूँ, अभी आपको मैं धीरे धीरे एक एक करके डिटेल्स में बताऊंगा। तो पहले हम ये कलर कर लेंगे, वॉल फिलिंग कर लेंगे, ठीक है। ऐसे पहले आउटर वॉल को फिलिंग कर देते हैं, इसके बाद एक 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 करके इनर वॉल भी फिलअप कर देंगे। तो आप देखते जाइए मैं कैसे फिलअप कर रहा हूँ और वीडियो को एंड तक देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि मैं कहाँ पर कैसे क्या अरेंज किया हूँ। और ये plan पूरा Vastu के हिसाब से है, तो आप एंड तक देखोगे तभी आपको पता चलेगा, ठीक है। तो इधर भी हम इसे फिलअप करते जाएंगे, ठीक है। एक व्यूअर का रिक्वेस्ट पे मैं ये plan बनाया हूँ, तो आपको भी कोई plan का ज़रूरत है, अभी चाहते हैं आपका ड्रीम हाउस बनाने के लिए, तो आप वीडियो में कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। हाँ, लेकिन एक बात ध्यान में रखना कि आप जब भी कमेंट करते हैं, प्लॉट एरिया या बिल्डअप एरिया, कितने ठो रूम चाहिए, कौन सा दिशा में फेस रहेगा, क्या-क्या आपका रिक्वायरमेंट है, कितने ठो रूम ज़रूरत है, टॉयलेट कम बाथरूम कितने चाहिए, पार्किंग चाहिए कि नहीं, sit out चाहिए कि नहीं, ये सब डिटेल में आप बताना, तो मैं आपके लिए plan मतलब एक सही plan बना सकूँगा। और बार-बार मैं पूछते रहूँगा ये प्लॉट एरिया है या बिल्डअप एरिया है, 3bhk चाहिए या 4BHK चाहिए, पार्किंग चाहिए कि नहीं चाहिए, ऐसे मतलब बार-बार मैं पूछते रहूँगा, आप बोलते रहेंगे तो मेरे को भी plan बनाना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग मेरे कमेंट कर रहे हैं, मेल भी कर रहे हैं, तो सब लोगों का plan बनाते बनाते मेरे को भी थोड़ा वक्त लग जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया।
अब हम क्या करेंगे, ग्रीन कलर में जो वैकेंट जगह मैंने छोड़े हैं, जहाँ पर विंडोज है, मतलब वेंटिलेशन के लिए, वेंटिलेशन पर्पज़ में जो कुछ छोड़े हैं उसी में आइडेंटिफाई कर दूंगा। ठीक है, तो आप देखिए ऐसे करके चारों तरफ मैं ये कर दूंगा। ये plan फुल्ली मतलब व्यूअर के कमेंट पे बेस करके बनाया हूँ। ठीक है, तो इसे फिर दरवाज़ा बना लेंगे। ठीक है, तो जिसके लिए plan बना रहा हूँ वही सर ने मेरे वीडियो देख रहे होंगे, तो सर आपको एक रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर कमेंट करके बताना वीडियो में कि plan अच्छा लगा या नहीं। ठीक है, तो इधर एक दरवाज़ा, इधर एक छोटा छोटा दोनों दरवाज़ा लगा देंगे। ठीक है, तो ये रहा हमारा plan. अभी इस plan के बारे में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस plan के बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो इस तरफ है ईस्ट और इधर वेस्ट, इधर नॉर्थ और इधर साउथ। ठीक है, तो हमारा जो प्लॉट एरिया है यहाँ से यहाँ तक की, ये है हमारा 45 फीट। ठीक है, 45 फीट। और इधर जो है ये है 42 फीट। तो इसमें मैंने एक बिल्डअप एरिया चूज करके plan बनाया हूँ। तो जो बिल्डअप एरिया का जो है लेंथ ये है 42 फीट, जहाँ पर 45 फीट प्लॉट एरिया है वहाँ पे हम लोग फोर्टी, 42 फीट लिया, और जहाँ जिस तरफ 42 फीट है वहाँ पे हम लोग 39 और इस तरफ 36 का एरिया लिया। ठीक है, 36। तो इस प्लॉट में इधर जो वेस्ट में पश्चिम की दिशा में रोड है और साउथ की दिशा में भी रोड है, इधर भी मेन रोड है, ठीक है। तो ये कॉर्नर प्लॉट है जहाँ पर दोनों तरफ ये है रोड है। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पर फेस करेगा उस तरफ तीन फीट स्पेस छोड़ेंगे फ्यूचर मेंटेनेंस के लिए और वेंटिलेशन के लिए। नॉर्थ साइड भी तीन फीट और ईस्ट साइड भी तीन फीट का स्पेस छोड़ेंगे, लेकिन साउथ फेस के हम लोग कुछ स्पेस नहीं छोड़ेंगे, ऐसे ही रखेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा sit out आगे की तरफ वेस्ट फेस में, जो हम ओपन बरामदा कहते हैं, ठीक है। इसका जो जो साइज रहेगा, जो डायमेंशन है, ये है विड्थ में टेन फीट का और लेंथ में ग्यारह फीट सिक्स इंच। बड़ा सा sit out है, बारह बरामदा है। तो ये रहा हमारा मेन डोर, जो जनरली लकड़ी का रहता है, ये चार फीट का रखेंगे। तो अंदर जाने के हमको ये मिलेगा living cum drawing room, drawing room, ठीक है। इसका जो साइज है, डायमेंशन, विड्थ में चौड़ाई में ग्यारह फीट और लेंथ में सिक्सटीन फीट। मेन डोर में एंट्री करने के बाद राइट तरफ हमको मिलेगा Master bedroom, जो Vastu के हिसाब से है साउथ वेस्ट कॉर्नर पे। यहाँ पे हमारा Master bedroom है, जो विड्थ में बारह फीट है और लेंथ में चौदह फीट है। यहाँ पे मैंने दो टॉयलेट कम बाथरूम रखा हूँ। यह है वेस्टर्न कॉमोडो जो चार फीट है चौड़ाई में और लेंथ में सिक्स फीट सिक्स इंच है, ठीक है। और इधर एक इंडियन टाइल का रखा, टाइप का रखा हूँ, जो चार फीट है विड्थ में और लेंथ में सेवन फीट है। आपको ज़रूरत नहीं है तो एक चाहिए, एक दूसरा यूज में कर सकते हैं। तो इसके बाद इसके बगल में देखिए रखा हूँ, ये है हमारा और एक बेडरूम। बेडरूम ये हम चाइल्ड चिल्ड्रंस मतलब घर का बच्चे लोगों के लिए अरेंज किए हैं मैंने, इसके हिसाब से ये अच्छा रहेगा। तो इसका जो चौड़ाई है ये है बारह फीट है और लेंथ में भी बारह फीट है। इस तरफ वेंटिलेशन के लिए भी चार फीट का एक विंडो छोड़ा हूँ और यहाँ पे एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम भी रखा हूँ। तो इसका जो चौड़ाई है चार फीट और लेंथ है छः फीट, ठीक है। फिर इसे बाहर आएंगे तो ये देखिए पास रखा हूँ तीन फीट का सीधे सीधे। तो यहाँ पे मैंने Dining area ये है, ये मैंने dining area अरेंज किया हूँ इधर। तो यहाँ पे एक डाइनिंग टेबल हम लोग आराम से रख पाएंगे और इस कॉर्नर पे हम पूजा के लिए अरेंज करेंगे, ठीक है। तो इसका जो साइज है ये है आठ फीट चौड़ाई में और लेंथ में नाइन फीट का है। बड़ा सा रूम है। फिर मतलब राइट साइड में ये है हमारा kitchen जो अग्निकोण में है, साउथ ईस्ट कॉर्नर पे। इसका जो चौड़ाई है ये है आठ फीट और लेंथ है ये है दस फीट, ठीक है। फिर आमने सामने देखिए ये है हमारा store. तो store का जो साइज भी है बड़ा साइज है, आठ फीट का चौड़ाई है और आठ फीट लेंथ है। तो आएंगे फिर, फिर लेफ्ट तरफ में देखेंगे ये है हमारा बेडरूम और एक जो गेस्ट बेडरूम के लिए हिसाब से यूज करेंगे और गेस्ट रूम जो कहलाता है गेस्ट रूम। तो इसका जो चौड़ाई है ये भी है बारह फीट और ये भी लंबाई भी बारह फीट है। <clears throat> यहाँ पे भी मैंने एक attach toilet cum bathroom रखा हूँ जिसका चौड़ाई थ्री फीट सिक्स इंच है और लेंथ है सेवन फीट एट इंच, बड़ा सा है, ठीक है। फिर बाहर आएंगे तो यहाँ पे देखिए स्पेस, स्पेस है, बड़ा सा स्पेस है, ये तीन फीट का एक स्पेस है। तो यहाँ पे हम वॉशिंग मशीन लगाएंगे हैंड वॉश करने के लिए, वॉशिंग मशीन एक। और इधर ये है हमारा common toilet cum bathroom जो सबके लिए है। इसका जो चौड़ाई है फोर फीट सिक्स इंच और लेंथ है सेवन फीट एट इंच का, ठीक है। तो एंट्री करने के बाद लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड में देखिए ये पास है, एक डोर लगाएंगे तो सही, ये रहा हमारा सीढ़ी ऊपर जाने के लिए। तो यहाँ पे जाके हम इस sit out के ऊपर जो आएंगे तो इसका जो चौड़ाई है ये तीन फीट का रहेगा सीढ़ी। इसके बाद ये रहा हमारा पार्किंग एरिया, जो इधर हम एक बड़ा सा गेट लगाएंगे, जो लोहे का गेट रहता है। आपका मर्जी आप लगाएंगे तो सही, नहीं तो नहीं। ये वाला नाइन, नाइन फीट वाला गेट लगाएंगे, एक गेट यहाँ पे, ठीक है। तो एंट्री करेंगे तो ये रहा हमारा पार्किंग एरिया, ठीक है, कार पार्किंग बड़ा सा मैंने रखा हूँ कार पार्किंग के लिए। इसका जो चौड़ाई है यहाँ से ये है बारह फीट का और लेंथ है हमारा जितना जगह है वहाँ तक सत्रह फीट पाँच इंच का, बड़ा सा है। तो ये रहा हमारा plan जो आपको मैं डायमेंशन के साथ डिटेल्स में बता, बता दिया। तो आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो एक लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you.